अगर आपके computer में भी Mac Cafe का fake notification अगर इस तरह से so करता है actual में इस तरह से fake notification कैसे आता है अगर आप किसी secure website पर work नहीं करते हैं तो इस type का problem हो जाता है तो चलिए इसको remove कैसे करते हैं वो समझते हैं सबसे पहले आप अपने computer screen पर किसी browser को open करें तो जैसे हम यहां Google open किये वे और यहां से corner पर आप देख रहे होंगे 3 dot इस 3 dot पर किलिक किजिए और इसके बाद यहां से more tools में जाना है और यहां से extensions सबसे पहले extension देख लिजे क्या यह Mac Cafe का antivirus क्या यह extensions के साथ जुड़ा है अगर नहीं जुड़ा है तो यहां पर आपको कुछ नहीं करना है जैसा कि देख रहे होंगे यहां पर कुछ भी नहीं है तो इसको क्या कर देना है बैक चल जाना ठीक है फिट से हम 3 dot पर किलिक करेंगे और यहां से setting पर जाते हैं इस जगह पर अप्शन स्लेक्ट है डिफॉल्ट बिहेवियर में साइट कैन आज्ट तू सेंड नोटिफिकेशन करने का यह दिया हुआ है अगर हम यहां से don't allow कर देंगे तो कोई भी नोटिफिकेशन यहां से नहीं आएगा और इसी जगह पर देखिए आपका यह सब्स है यहां पर एड किया हुआ है एलाव तू सेंड नोटिफिकेशन यह वाला जो मैक यह करना है आपको इस पर किलिक करना है और इसके बाद किया किजिए यहां से ब्लॉक कर देंगे तो देखें साइड में जितना भी सारा नोटिफिकेशन था वह सारा रिमूब हो गया अभी इस वाले सक्षन में चला गय अब यह जितनी भी है यह सारा आपका notification नहीं करेगा लिखावार not allowed to send notification ठीक है अब इसके बास system आप चलाईए आपका notification जो है इस type का जो Mac cafe का जो fake notification वो नहीं आएगा उमिदे इस वीडियो से आप कुछ सीखे होंगे अगर आपके computer में इस type का problem आज आता है तो remove कर सकते हैं सरी आप लोगों से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जाहिए देए